Mechanism of monsoon Indian geography का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हम समझते हैं सबसे पहले मीनिंग ऑफ monsoon. Monsoon का मतलब होता है change in direction of wind with change in season. जैसे ही सीजन चेंज होगा, हवाओं की जो डायरेक्शन है, विंड्स की डायरेक्शन है, वो भी बिल्कुल बदल जाएगी। इसी फिनोमेनन को हम monsoon कहते हैं। तो हमारे भारत में दो तरह की monsoon विंड्स हैं, विंटर monsoon विंड और समर monsoon विंड। ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। ये देखिए, ये डायरेक्शन नॉर्थ है, ये ईस्ट है। मैप से हम समझ रहे हैं कि क्या डायरेक्शन चेंज हो रही है। सर्दी के टाइम विंटर्स में जो विंड्स की डायरेक्शन है वो नॉर्थ ईस्ट से आ रही है। अब जैसे ही सीज़न चेंज हुआ तो विंड्स की डायरेक्शन भी चेंज हो जाती है साउथ वेस्ट, ठीक है ना। इसी फिनोमेनन को हम monsoon कहते हैं। अब ये हुआ क्यों, वो समझते हैं हम मैप से। ये ग्लोब है, ये देखिए अर्थ की पोजीशन, अर्थ अपनी एक्सिस के ऊपर झुकी हुई है, ठीक है ना, साढ़े तेईस डिग्री टिल्टेड है। इस वजह से क्या है, जो इक्वेटर है, इमेजिनरी लाइंस है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, बीच में इक्वेटर है। सन को, सन को डायरेक्टली ये वाला रीजन फेस कर रहा है, बीच वाला। यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी क्योंकि सूरज की जो किरणें हैं वो सीधी पड़ रही हैं, तो गर्मी पड़ेगी, ठीक है। अब इसका क्या इफेक्ट होगा, इसका इफेक्ट यहाँ देखते हैं हम। ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, इंडिया के बिल्कुल बीच से पास कर रही है, ये इक्वेटर है और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। सूरज की किरणें यहाँ पड़ रही हैं तो यहाँ गर्मी बढ़ेगी। जहाँ भी सन की रेज फॉल करेंगी, जो रीजन गर्म होगा वहाँ लो प्रेशर जोन होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ पे अगर गर्मी का सीज़न है तो मान के चलिए कि यहाँ पे लो प्रेशर जोन क्रिएट हो रहा है। इसके बिल्कुल अपोजिट साउथ में उस टाइम सर्दी मिलेगी आपको, ठीक है ना, सीज़न में चेंज मिलेगा क्योंकि सूरज वहाँ से दूर चला गया है। हमारे यहाँ पे सर्दी होने का मतलब यही है कि सूरज हमसे दूर चला गया, ठीक है। उस टाइम हमारे यहाँ पे हाई, हाई प्रेशर जोन बनता है। इंडिया के मैप से समझते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया के बीच से पास कर रहा है। 21 जून को सन की rays directly tropic of Cancer के ऊपर होती है, तो यहाँ लो प्रेशर बनेगा। सन की रेज डायरेक्टली फॉल कर रही है इसलिए लो प्रेशर बनेगा, ठीक है। लो प्रेशर का मतलब क्या है, सूरज की किरणें यहाँ पड़ रही हैं तो इस वाले रीजन में जो हवाएं हैं वो गर्म हो जाएंगी, क्योंकि हमारी लैंड जो मास जो है, धरती जो है वो सूरज की किरणों से बहुत गर्म हो गई है सन की रेज से। अब वो गर्म हो गई तो उसके कॉन्टैक्ट में जो हवाएं चल रही थी वो भी आ गई कॉन्टैक्ट में, अब वो भी गर्म हो गई। हवा गर्म होकर ऊपर उठती है, ऊपर उठ गई तो नीचे क्या हो गई, खाली जगह है, बिल्कुल हवा नहीं चलती। ऐसा आपने एक्सपीरियंस किया होगा गर्मियों के टाइम कि बिल्कुल से एकदम दिन में गर्मी होती है, शाम के टाइम धूल भरी आंधियाँ चलती हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे तब तक के लिए लो प्रेशर जोन बन गया है। और उस लो प्रेशर जोन को फिल करने के लिए आसपास की लोकल हवाएं, लोकल विंड्स पहुँचती हैं और वो शाम को आंधी का रूप ले लेती हैं, क्योंकि यहाँ पे पास में हमारे थार डेजर्ट है, है ना, तो थार डेजर्ट से मिट्टी उठा लेती हैं और वो धूल जो है वो आंधी के रूप में यहाँ पे पहुँचती है।
अब क्या होता है, 21 जून आते आते, जून का मौसम महीना आते आते यहाँ लो प्रेशर बहुत बढ़ जाता है। कुछ रीजन पाकिस्तान का भी होता है उसमें, ठीक है ना। तो लो प्रेशर जोन बढ़ गया, लो प्रेशर जोन बढ़ गया तो कुछ विंड्स हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, यहाँ से कुछ विंड्स हैं जो पूरे साल चलती हैं, जिन्हें हम ट्रेड विंड्स कहते हैं, है ना। अब ये लो प्रेशर है राजस्थान और हरियाणा वाले रीजन पे, कुछ पार्ट पाकिस्तान का भी उसमें, हम इंडिया की बात करें। अब ये लो प्रेशर इतना बढ़, जोन इतना बढ़ गया कि लोकल विंड्स उस एरिया को फिल नहीं कर पा रही, तो ये जो ट्रेड विंड्स हैं ये भी उस खाली जगह की तरफ चल पड़ती हैं। ये नेचर का लो है, जहाँ भी खाली जगह मिलेगी कोई ना कोई उसको फिल करने के लिए पहुँच जाएगा। जैसे बरसात होने के बाद हम देखते हैं कि गड्ढों में पानी भरा रह जाता है, है ना, क्योंकि वहाँ पे उनको जगह मिल गई पानी को, तो वो वहाँ रहेगा। इसी तरह से यहाँ एक गड्ढा बन गया है, अब उस गड्ढे को भरने के लिए ये हवाएँ चल पड़ती हैं, ठीक है। अब वो यहाँ से पास करते टाइम, यहाँ इंडियन ओशियन है, इधर पैसिफिक है, तो वो यहाँ से मॉइस्चर ले लेती हैं, हवाओं में नमी होती है, और वो फिर भारत में पहुँच के इस वाले रीजन में बारिश करवाती हैं, ठीक है ना। इसे ही हम monsoon कहते हैं। हम बात कर रहे हैं समर monsoon की, गर्मी का सीज़न है, यहाँ लो प्रेशर बना, लो प्रेशर बनने से जो ट्रेड विंड्स हैं जो अपने रास्ते जा रही थी वो अपना रास्ता बदल लेती हैं और वो हमारे भारत की तरफ मुड़ती हैं, और साथ में उन्होंने मॉइस्चर गेन कर लिया है, तो हिमालयाज इनको आगे जाने नहीं देते और वो यहीं फंस के रह जाती हैं और इस रीजन में बारिश करवाती हैं। यूजुअली हम मानते हैं कि 1 जून को जो है monsoon हमारे केरला का जो मालाबार कोस्ट है, हाँ सॉरी मालाबार कोस्ट है, वहाँ 1 जून को बरसात हो जाती है, यानी कि monsoon पहुँच जाता है। फिर वो जुलाई आते आते पूरे भारत को कवर कर लेते हैं। तो 1 जून से लेके 15 सितंबर तक गर्मियों में हमारे यहाँ पे monsoon की बरसात होती रहती है। अब हम बात करते हैं विंटर monsoon की। विंटर्स में क्या है, विंड्स की डायरेक्शन बिल्कुल अपोजिट हो गई है। देखिए समर में डायरेक्शन ये थी और विंटर में डायरेक्शन ये है। सीज़न चेंज हुआ, विंड्स की डायरेक्शन चेंज हुई, यही तो monsoon था, डेफिनेशन में देखा था हमने। अब ये चेंज कैसे आया, यहाँ मेडिटेरेनियन सी है इधर, ठीक है, मिडल ईस्ट में। अब गर्मियों में तो लो प्रेशर यहाँ बना था, लेकिन अब सन चला गया टुवर्ड साउथ, तो अब लो प्रेशर बनेगा यहाँ। अब लो प्रेशर साउथ में बना है तो ये जो विंड्स हैं, जेट स्ट्रीम्स हैं, वो मेडिटेरेनियन सी से मॉइस्चर गेन करती हैं, वो अपने रास्ते जा रही हैं। अब लो प्रेशर यहाँ बना है तो वही सिचुएशन यहाँ है। अब इस लो प्रेशर को फिल करने के लिए वो हवाएं टर्न करती हैं।
तो इससे क्या होगा, यहाँ हमारे हिमालयाज़ हैं, ये जेट विंड्स जा रही हैं, हिमालय से स्ट्राइक होके वो दो ब्रांच में बढ़ जाती हैं। एक ब्रांच ऊपर की तरफ जो हमारे हिमालयन स्टेट्स हैं, कश्मीर है, उत्तराखंड, हिमाचल, इनमें स्नोफॉल करवाती हैं। दूसरी जो ब्रांच है वो राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली एनसीआर और कुछ पार्ट यूपी बिहार के यहाँ बारिश करती होती है, ठीक है ना। ये कब होती है बारिश? ये होती है विंटर्स में। ये देखिए विंटर्स में इस वाले रीजन में बारिश होती है और यहाँ इन स्टेट्स में स्नोफॉल होती है। इसे हम लोकल में मावठ कहते हैं, ठीक है ना, लोकल वर्ड है मावठ, सर्दियों में जो बारिश होती है। तो ये तो सिर्फ टेन परसेंट है, ये बारिश जो है एनुअल जो रेनफॉल है उसका सिर्फ टेन परसेंट है विंटर में, बाकी नाइन्टी परसेंट तो हमें समर monsoon से मिलती है। इसके अलावा ये विंड्स जब मुड़ती हैं साउथ की तरफ तो बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर गेन करती हैं। यहाँ तो पूरा लैंड मास था, मॉइस्चर का कुछ था ही नहीं सोर्स, जो पीछे से उन्होंने मॉइस्चर ले रखा है वही थोड़ी बहुत बारिश उन्होंने इस रीजन में करवाई है। लेकिन यहाँ तो बे ऑफ बंगाल है, ये विंड्स जब यूँ टर्न करती हैं तो बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर गेन करती हैं। और ये हमारे तमिलनाडु का कोस्ट है, कोरोमंडल, यहाँ बारिश होती है। पार्ट्स ऑफ उड़ीसा, कुछ उड़ीसा का भी पार्ट होता है इसमें और तमिलनाडु का भी, तो थोड़ी बहुत बारिश यहाँ भी हो जाती है। तो ये था monsoon. एक बार वीडियो को फिर से देख लीजिएगा।